सारे पत्रकार साथियां दा मैं इस प्रेस मिलनी तो अड़ा स्वागत करदा है तो अनुझी है आज एक बहुत एहम फैसला है जड़ा की पंजाब दे नौजवान नल जुड़िया है जड़ियां पिछले कई दिना तो अटकला लाईयां जा रहीयां सी उननों विराम दिन दे होए पंजाब यूनिवर्स्टी नल जुड़े इशू ते पंजाब सरकार दे मान जोग मुखमंतरी सरदार पगवान सिंग मान होनाने आज एक चिठी जड़ी है देश दे हॉम मिनिस्टर और हाडी मिनिस्टर नों लिखी है अपा सारे जान दे हैं कि पिछले कई साल ना तो पंजाब यूनिवर्स्टी नों सेंटरलाइस करन दियां साजश्या जड़ियां हैं वो केंदर चे बैठी हैं सरकारा और एंटी पंजाब फोर्सिस कर दिया रही हैं और पंजाब यूनिवर्स्टी या पंजाब दे हित्ता दे खिलाफ अगर कोई स्टेप होगा ते एक जुम्मेवार सरकार होन दे नाते एक जुम्मेवार मुखिया होन दे नाते जस तरीके नाज मान जोग सरदार पगवन सिंग मान होना ने एक सपस्ट शब्दा ची जड़ाया सेंटर दे हो मिनिस्टर अमिशाजी और हाडी मिनिस्टर तर्मिंदर पर दानू जड़ी चिठी लिखी है और जिदों पिछले सालाच चाहे हो काली दल बीजेपी दी सरकार सी चाहे कॉंग्रेश दी सरकार सी दोहजार आठच मैं जड़ी गल कही ना कि सेंटरलाइज करंदियां साजशा बड़े साला तो चल रही हैं लेकिन दोहजार आठच बादल साब्दी सरकार ने भी एनोसी देता सी कि कर लो और इसे तरीके ना 2021 एक हाई पावर कमेटी जड़े वाइस प्रेजडेंट ओफ इंडिया और मोती सरकार मोती साब्दी सरकार ने एक बड़ाई सी पंजाब यूनिवस्टी दियां ताक्ता नू सेंटरलाइज करंच ओदे च दोहजार इकी च पंजाब च कॉंग्रेस सरकार दे नुमाइन दे होन दे बावजूद भी इना लोका ने पंजाब दे इंटरस्ट नू अन देखा की ता लेकिन आम आदमी पार्टी और मान साब दा पिशनिया सरकारा तो एही फर्क है कि असी अख्खां खोल के और चिकन्ने हो के पंजाब दे हित पंजाबियां दे हित व लोगी हिस्टोरिकल फैक्ट है है कि पंजाब यूनिवस्टी जेड़ी है वो पंजाब दी यूनिवस्टी है अठारा सो ब्यासी चे जदो लहौर चे दी स्थाबना होई जोइंट पंजाब उदो इवन शहीदे आजम पगसिंग ओ यस यूनिवस्टी दे अलोग नहीं है संताब जेड़ाया वहंडाया पंजाब यूनिवस्टी और पंजाब यूनिवस्टी दे भी दो टुकड़े कर देते गए एक पंजाब यूनिवस्टी लहौर जेड़ी लहौर चे रहेगी और दूसरी 1947 पंजाब यूनिवस्टी एक्ट दे रहीं पंजाब जेड़ी यून करना और नोजवाननानू हाइर एजूकेशन चेड़ा है चंगी सिख्या देनी अनफॉर्चुनेटली जदो उन्नी सो च्यार्च री आर्गनाइज हुन दाया पंजाब उदो जड़ाया पंजाब यूनिवस्टी नूवी एक वार फेर क्योंकि ओस टाइम पंजाब यूनिव दे अंडर चले जान दी है टेंपररली लेकिन एदा मतलब ए नहींगा कि पंजाब यूनिवस्टी ते सेंटर दा कवजा हो गया या पंजाब यूनिवस्टी सेंटर कवजा कर लूगा और यही होया सही सही हार्याना और हिमाचल ने अपने कॉलेज़ वापस ले अज पंज सोदे करीब और इस तो लावा जेड़ा साड़ा कैपिटल है पंजाब युनिवस्टी दा पंजाब दा कैपिटल चंडी गड़ो ओही कॉलेज यानि की जूरिजिक्शन्स भी पंजाब चाहे और पंजाब एनू सठ चालू ती जड़ी रेशो आ फानेंस दी ओदे चाली परस सब्सक्राइब पंजाब युनिवस्टी नियुक्त पंजाब सरकार आज भी अपना बहुत वड़े इस तरते जड़ा हिस्सा है कंट्रीबूट फानेंस्ट भी कर दिया और एक मैं तितरा पहला वी दस्या कि पंजाब युनिवस्टी नू बड़े साला तो सेंट्रलाइज करंदी कोश्चा हो रही हैं उस कोश्चा दे दरान 2008 चे काली दल भी 9 नोसी दे चुक्या सी बाच लोका ने दवाब पाया थे बादल साम ने वो अपने आउडर वापस ले ले 2021 कॉंग्रेस सरकार ने जड़ी हाई पावर कमेटी बनी उदे सपस्ट लेखता कि पंजाब जड़ी जूरी डिक्शन फाजल का अबोर मुपसर तक है उखता दिती जावे और मजूदा उस से मजूदा कॉंग्रेस सरकार ने जड़े नुमाइंदे सी उनना ने भी हामलाई तो सेंटर दे नाल नाल गौंग्रेस, कालिदल और बीजेपी दी एंजरिया सरकारा ने जड़ी जुम्मेबार है पंजाब दे हित्ता नाल कंप्रोमाइज कर ली लेकिन आज इस दिन तो आम आदमी पार्टी दी सरकार बनी हैं मान साब दी सरकार बनी हैं तो जड़ों ए बड़ा स्पस्ट करना चोनना सारे पंजाबियानू तो अड़े राही के पिछले दिनाच कोई सेंट्रल युनिवस्टी वस्ते कोड़ नहीं गया सी एक प्रफेसर अपनी एज नू जड़ी रेटायर्मेंट एज है सिस्टी तो सिक्स्टी फाइव करन वस्ते हाई कोड़ गय ती पिक्योंनि सेंट्र से दि्जेडी सरकार है ओ पंजाब युनिवस्टी अपने अंडर लें दी इस कोड़ दी एस केस्ट दी हेरिंग दाध ना पंजाब सरकारदा उसंथे वकीझ सी ना पंजाबंद युनिवस्टी दाधád दी वकीझ सी इवन जिड़ा आएIns côtना ऊस पंजाब यूनिवस्टी ना समंदित अपना जड़ा स्टेंड है पंजाब यूनिवस्टी ते पंजाब दा हिस्टॉरिकल कॉंस्टुटुशनल और इमोशनल ए रिस्ताया और डट के मान जोग हाई कोड दी निगरानी ज़ाई कोड ची वी रखूगी और अज जस तरीके ना यही हुंदा रहा पंजाब ना पंजाब ना पिशले सलना जड़ियां सरकारा रही है वो अख़्ा मीजलें दियां से जोदो पंजाब दे हित्ता नाड समझाता होया अपने निजी स्वार्था वास्ते कंप्रोमाईज कर लिया गया चाह बीबी एमबी दी गल कर लो चाह सि जड़ा केंदर दी सरकार नों कहता कि पंजाब यूणिवस्टी जड़ी है एप पंजाब दी ही उनिवस्टी और पंजाब दी यूणिवस्टी दे यह जड़ा सेंट्रलाइज करन दे किसे भी साजिश नों असी बिल्कुल बरदास्त नहीं करंगे कोई कंप्रोमाइज नह कि सेंटर दी मजूदा जड़ी सरकार है और वीजेपी नुँ मेरा स्वाल है जड़े लोग अज पार्ती जंता पार्टी नुँ पंजाब चो दी पैरवाई कर रहे हैं नुँ मेरा स्वाल है कि पार्ती जंता पार्टी जिस तरीके नुँ पहला जवालना और नेर्व यूनिवस्टी देना नटैक कीता होड़ो पंजाब यूनिवस्टी और पंजाब यूनिवस्टी दे राही पंजाब दे हित्ता ते जड़ा लगाता राकर्मन कर रही है जेड़ी पार्ति जनता पार्टि जे पंजाब सत्ताच नहीं आई उस तो पहिला भी पंजाब दे हित्टा नाव इस तरीके नाल खिलवार कर रही है या डाके मार रही है अगर ओख, खुदा ना खास्ता किसे तरीके नार पंजाब दे लोग काने किसे लोग सवाच संगरूर वाली मैं जरूर गल करूंगा हलाकि कोई रेस नहीं गे इनना लोग कानो सवाल कुछे जान इनना कि पंजाब युनिवस्टी ते नदा कि सूरा जड़ी साथी इननी हिस्टॉरिकल सौ साल तो पराणी युनिवस्टी है इस करके जड़ी सेंटर दी हैं जड़ी हैं साजशा हैं पंजाब एंटी पंजाब युनिवस्टी दे खलाब होनों ममजूदा मान साथी सरकार बिलकुल बरदास्त नहीं करूगी जिस तरीके दी भी लड़ाई जड़ी हैं उन्वाले टाइम जड़ी है मजूदा सरकार नो पंजाबिया नो लड़नी पही तो लड़ांगी सो लेकिन लेकिन लास्ट मेरा स्वाल है 2008 चे कालिदल बीजेपी ने कंप्रोमाईज की था 2021 कांग्रेश सरकार ने कंप्रोमाईज की था पंजाब युनिवस्टी दे हिता नो लेके और मजूदा सेंटर दी बीजेपी सरकार क्यों वार वार पंजाब दे अधकारा थे पंजाब दे हका थे क्यो ड़के मारिये मेरा नो नो स्वाल है और पंजाबिया नो मैं फिर एक वर्तवा डेरा ही बेंती करूंगा कई वार बड़े बड़े तरह दे स्वाल उठाये जा रहे हैं की मान साब बोली रहे हैं मान साब बहुत देन पहला इस इशू नो टेक अप कर चुके है कंसर्न मिनिस्ट्री ना चार्डी ना भी और मिनिस्ट्री आफ होम अफिर आपने ग्रेम अंत्रा लेना मान जोग अमी शाजी ना भी सो मान साब हर एक पंजाब दे मुद्धे बड़े सजग है जागरुक है जुम्मेवार है किसे तरह दा कंप्रमाई जड़ा मादी पार्टी दी सरकार जड़ी पंजाब दे हिता नो लेके हका नो लेके कदी नी करोगी और पंजाब यूनिवस्टी नो बंड़ता जड़ा फानेशल असिस्टेंट है और पंजाब सरकार ऑन वाले टाइम जबे दिन दी रहोगी मैं गल बड़ी स्पस्ट के दा जदो सूबे दी सरकार अखा मीज लें दी आ देखो साटा एक समधान मुलक दा और समधान च सूबे दे और सेंटर ने मेल के जड़े फैसले लेने हों दिया चाहे एजूकेशन और लेटड भी गल पाज करिये चाहे संस्थावान में लेके कोई भी गल लेकर लेकिन जे सूबे दी सरकार अखा मीज लोगी जे अपना केस पुटप नी करोगी अपना पाख नी रखोगी फिर ते सभाविक है कि सेंटर ते अल्रेड़ी कभजे करन दी कोशिश करी रहा इवन अपा किसान अंदोलंच भी देख लिया ये एंटी फार्मर ला ले आके और ये फार्मर ना अजिटेशन कर देते ही आलो ना है सो पंजाब यूनिवर्स्टी ते मैं एक गल फिर कही है हिस्टॉरिकर और कॉंसिटूशनल मैं कॉंसिटूशनल वर्ड वार वार कह रहे है बिदाउट पंजाब दी सेंपती तो किसे तरह भी सेंटर कोई फैसला नहीं ले सकता हाँ जे कोई लीडर अपने निजी स्वार्थाली कंप्रमाइज कर लेते हो गालवक्री जेड़े की अतीच होंदे रहे है मांसा बिलको नहीं होंदेंगे और ये जेड़ी साड़ी हैरिटेज इंस्टूशन है और एक डेमोक्राटिक सैनेट सैनेट हाउस भी है जिड़ा डेमोक्राटिक है वह भी बरकरार बरकरार रखांगे ऐसी और पजाब उनिवस्टी जड़ी है वो पंजाब दी हीरो तो कांच अब इस दी माली हालत जड़ी है बहुत खराब है पिछले जैसी पीसाच भी काफी बिड़ुकती किती सी की इसकर के स्टूशन ने भी उस्टा विरोग किता सी उसने बाव जड़ी यूनिवस्टी दी माली हालत है वो सुदूर्दा ना ना नी पहरी जिसकर कियों को कैसी यहर सिखें सेंटर सटिविग आप जड़ा उस्टेवी ठीवी पंचाव वर्मेंट वाड़ी बखाया है पिछने के सामा यार को दे लिघी किसे भी यूनिवस्टीनूँ फिनाश्याल असिस्टेंट हो गया मलू स्नेटर दा नामं तीय उनीवाइ या यूनिवस्टियां सेंटरतियां हो गिया एक एक बवस्ता है साधे समधांच और पंजाब यूनिवस्टी नू लाइक लिए क्योंकि 1906 रियार्गनाइज होया उस तो पहला इदी जूरिटिक्ष ने हर्याना ही माचल तक सी एक टेंपरेरी परवीजन कीता गया सी उस वे नहींगा भी पंजाब यूनिवस्टी ते साधा अधकार नी जेड़ी रही गल्थ वाड़ी ग्रांटा नू लाकित नो डाउट पिशले सालनाच मौके नियां सरकाराने इस्टिउशन्स नू बचोन वास्ते जिस तरीके दियां ओदी माली मदद करनी चाहीदी सियां फ पहला मुक्हमंत्री बाणतों बाद सब तो पहला विजट जिड़ायों पुझाबी यूनिवस्टीच कर दे तो डैफिनेटली ए चीज़ांते सरकार गौर करूंगी और वाले टाइम इस तरह दी कमी नहीं नहीं ओन देती जो शुक्रिया कर दो कर दो